नबस्काव स्वागत है आपका हमारी खास पेशकर्ष डॉक्टर कॉलिंग में और मैं हूँ आपके साथ दीप शिखा डॉक्टर कॉलिंग में हम बात करते हैं अलग-अलग बिमारियों के समाधान की और आज हम बात करेंगे जिस तरीके से बच्चे बेड वेट कर देते हैं समस्या का तीन साल की उम्र के बच्चों का जो बेड वेट करना है वो आम बात है लेकिन करीब 20 प्रदीशत बच्चे इस उम्र में बिस्तर गीला करते हैं लेकिन समय के साथ बच्चों में ये समस्या बनी रहे तो उसकी वज़ा जानना बेहत जरूरी हो जाता है कुछ बच समय बेड वेट करने की जो आदत है वो मादा पिता को परिशान कर देती है और वो बच्चों को सजा देकर उन्हें सुधारना चाहते हैं लेकिन बच्चे ये जान बूच कर नहीं करते हैं इसके पीछे कारण हो सकते हैं जिसे समझना और समय से इलाज कराना बेहत जरूरी ह होता है तो बच्चों के बेड वेट करने की समस्या से जुड़ी तमाम जौनकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं श्रीबाला जी मेडिकल इंस्टिटूट से वरिष्ट शिशु किड़नी रोक विशेश अग्ये डॉक्टर नेहा भंदारी डॉक्टर साब बहुत बहुत शुक्रिया जनता टीवी के साथ जुड़ने के लिए और हमारे स्टूडियो में आज आने के लिए तो डॉक्टर हमारा सबसे पहले आपसे यही सवाल है कि शरीर में जो किड़नी होती है वो किस तरीके से काम करती है और जो अडल्ट और जो बच्चे होते हैं दोनों के वजह से बच्चे बेड वेट कर देते हैं शुक्रिया दीपशिखा सबसे पहले धनेवाद आपका यहां पर मुझे इंवाइट करने के लिए हम किड़नी की बात करें तो किड़नी जो है चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो दोनों में ही किड़नी एक बीन शेप जैसे बाहर निकालने के साथ साथ बहुत इंपॉर्टन चीज़ें जैसे प्रूटीन हो गया हमारे शरी में हीमोगलोबिन हो गया वाइटमिन डी हो गया यह सब बनाती है किड़नी सब कुछ फिल्टर करके जो गंदगी होती है उसे यूरेन के फ़र्म में बाहर निकालती है जो जब हमारे दिमाग से सिगनल यह पहुचते हैं हमारे ब्रेन में कि हमारा ब्लाडर फुल हो गया है तो अपने आप से वह ब्लाडर फुल होने से वापस दिमाग से सिगनल हमारे ब्लाडर की मसल्स को आते हैं कि अब हमें यूरेन बाहर निकालना है और इसके साथ में इक जी दोक्टर डी हां अगला सवाल मेरा अपसे यह होगा कि आखिर बेड वेटिंग होता क्या है अगर बेड वेटिंग की बात करें यानि बिस्तर पर पिशाप करना कोई भी बच्चा जो बिना अपनी knowledge के बिस्तर पे सोते समय पिशाब कर रहा है, ठीक है, यह सोते समय या तो दिन में भी कर सकता है और रात को भी कर सकता है, अगर डे टाइम में बिस्तर पे पिशाब कर रहा है तो उसे एनुरेसिस बोलते हैं, अगर रात के टाइम पे कर रहा है तो उसे नॉक्टरनल एनुरेसिस क कहते हैं बट यह बच्चे की विदाउट अपने नॉलेज के होती है जेनरली हम यह कह सकते हैं कि अगर मान लीजे पात साल की उमर के बाद दो बार महीने में दो एपिसोड ऐसे होते हैं जिसमें वह बेड़ वेटिंग कर रहा है तो उसको सिग्निफिकेंट बेड़ अगर एक नॉमल चोटे बच्चे की बात करें जैसे आपने अभी बोला कि तीन साल तक बच्चे जैनरली ऐसा होता है कि हम यह उमीद कर सकते हैं चोटे बच्चों में कि वह अपने आप से बिस्तर पे पिशाप कर लेते हैं बताते भी नहीं है उनको एक्चुली पता ही नह साहरार चिजय वह करे बताति इच्चा करने के आदत रहते है लभग फासे छे साल की उम्मर तक आते या ऐसा होता है कि रात को भी बच्च्चा ढर्च नहीं लग जाता है तो यह ए अग ऐज मानी जाती है पात सेचे साल की उसकेब भाद भी अगर बच्चा बिस्तर पर u यह गंदिगी को पिशाप के रूप में बना रही है और पिशाप जो है वो यूरिनरी ब्लाडर में स्टोर होता है वहां से यह बहार आता है अगर मान लीजे इस रास्ते में कहीं पर भी प्रॉब्लम है तो बेड वेटिंग की समस्या हो सकती है जैसे अगर हमारी किड्नी सच ऑर लौ रहा है कि हमारा ब्लाडर फुल हो गया है और उसके कारण रिठ वेटिंग हो रहा है Euan-ой जिसके साथ रेलेटिड हो सकती है नॉर्मल होता है कि बचुद्q कर देते हैं अंधर बच्चे जागे वह एक normal बात है कि वह बिस्तर पे पिशाब करेगा, लेकिन अगर माननल लीजए अगर जखते हुए पिशाब कर रहा है, अपने आपसे निकल रहा है, या खोल्ड कर रहा है बहुत बार एक बच्चों को आप देखेंगे के टीवी देखते हुए काफी देर तक वो होल्ड कर रहे होते हैं पिशाब और एकदम से भागते हैं ठीके तो यह कुछ सिंटम से जो बहुत जादा इंपॉर्टन जैसे अरजेंसी हो रही है बच्चा एकदम से भाग के जा रहा है दिन के कि अगर सारे सिंटम सापको किसी बच्चे को देखने को मिल रहे हैं कि उसको अजेंसी हो रही है या या यह उरिन थोड़ा-थोड़ा कर रहा है या अंडर गामेंस गीले तो डेफिनिटली इनका कुछ कारण हो सकता है इंवेस्टिगेशन कराना और बच्चे के लिए डॉ बहुत जरूरी है जी बिलकुल सही जिस तरीके से आपने कहा कि इंवेस्टिगेशन कराना चाहिए डॉक्टर से कंसल्ट कराना चाहिए तो क्या कोई मैडिकल कंडिशन होती है जो बैड वेट से जुड़ी हुई होती है बिलकुल अगर आप मान लीजे जैसे यूटिया हो बच्चे को यारे यूरेनरी ट्राक्ट इंफेक्शन हो रहा है उसकेस में भी बैड वेटिंग हो सकता है अगर किड्नी के बारे में हम बात करें किड्नी के किसी भी अरिया में कुछ प्राबलम है तो बैड वेटिंग हो सकती है अगर किड्नी के अलावा कुछ कंडिशन जै तो उठते ही नहीं है तो उसकेस में भी उनको बेड़ वेटिंग का समस्या हो सकता है लेकिन अगर मानली जा आप कुछ और सिंटम्स देख रहे हैं जैसे आपको लगता है किड्नी नहीं है किड्नी के टेस्स, कफ और ब्लट टेस्ट और एक अल्ट्रसाउंट जिसमें हम किड्नी का साइज सब कुछ अंदर से पूरा देख सकते हैं नॉमल है कि नहीं है और एक urine examination इसके लावा कुछ specific conditions जैसे diabetes है तो blood sugar का test जरूरी है कुछ special x-rays भी होते हैं जो required हो सकते हैं जी निया बंडारी जी इस वक्त हमारे साथ एक दर्शक पानी पत से जोड़ चुके हैं मुगेश जी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं तो लगता है कि जी से हमारा संपर्क तूट गया है तो दक्टर हम बात कर रहे थे कि क्या कुछ जो test होते हैं required होते हैं तो आपने कई test के बारे में बात की तो हम वो detail जाना चाहेंगे तो सबसे पहले टेस्ट जाने के लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि कारण क्या होता है बेड़ वेटिंग का ठीक है तो बेड़ वेटिंग दो हम ब्रॉड ग्रूप में डिवाइड कर देते हैं एक प्राइमरी बेड वेटिंग यानि बच्चा कभी ड्राय रहा ही नहीं या मुझे जाकर पिशाब करना है और यही चीज उसको रात को भी नहीं पता चलता है कि मुझे बिस्तर पे पिशाब नहीं करना है यह मेचियोरेटी बॉइज में जेनरली लेट आती है और गर्ल्स में जल्दी आ जाती है अगर इक 90 परसेंट तक पांच छे साल में आ genetic predisposition, अगर माता-पिता में से कोई एक bed wetting करता हो तो chances है 50% बच्चे में bed wetting करने के, अगर दोनों ही माता-पिता करते हो तो ये percentage बढ़के 75% हो जाती है, और अगर दोनों में से कोई नहीं करता है तो percentage से 15% रह जाती है, और कारण जैसे hormonal imbalance, इसमें सबसे मुखिता कारण होत जो काम होता है यूरिन कम बनाना रात के समय में इन बच्चों में जो बेड वाइटिंग कर रहे हैं यूरिन जादा बन रहा होता है क्योंकि ADH कम प्रडूज हो रहा होता है इसके अलावा कुछ और चोटे-चोटे कारण है जैसे कि मैंने आपको अपको बहुत गहरी नीन म प्रशाप कर देता कभी कभी तो इसका कोई solution होगा बिल्कुल solution होगा जैजी सबसे पहले तो जो solution की बात करें पानी आपको जो भी पानी आप देना है पूरे दिन भर में तो आप में जो पानी जैसे 40% के करीब जो पानी है वो आप दिन तक दे देंगे बचा हुआ यानि अगर ये 6 साल का बच्चा है तो लगबग इसका डेड़ लीटर के करीब requirement है 700-800 ml जब तक वो स्कूल से आएगा आप खतम कर दीजे शाम को बचा हुआ तीन से 400-500 ml तक आप दे सकते हैं जब डिनर आप करते हैं जैसे 7-8 बजे के करीब डिनर के बाद सोने तक आपको आपको कोई भी दू चाइव अगयरा इस तरीके की चीज नहीं देनी है बच्चे को बिस्तर पे जाने से पहले पिशाब जरूर करानी है बच्चे को अगर हो सके तो रात को एक बार अलाम लगा को उठा के कराईए कम से कम आपको और सबसे जादा इंपॉटेंट चीज जो एंफेसाइज करूँगी कि बच्चे को डाटना नहीं है उसको बिल्कुल शर्मिंदा नहीं करना है उसको डिप्रेस नहीं करना है इस बात पर आपको उसको सिर्फ समझाना है ये सारी चीज़ें फॉलो कीजिए फॉफुली अट लीस्ट ट्वेंटी तु थर्टी जिसमें आप जीन्स की बात कर रही थी एडी एच की बात कर रही थी और कारण में स्लीपिंग की बात कर रही थी बिल्कुल तो उसमें बढ़ाते हुए सबसे एक इंपॉर्टन चीज होती है कॉंस्टिपेशन यानि कबजी बच्चों में भी कबजी की बहुत जादा समस्य होती है और स्पेशली आप देखेंगे जो बच्चे जादा दूद पीते हैं और उन में ये बेडवेटिंग का समस्या क्योंकि कबजी की वजह से भी बेडवेटिंग का प्रॉबलम हो सकता है तो वो ट्रीट करना जरूरी है जैसे मैंने आपको बताया अभी उनको बच्चा बार बार अर्जेंसी फ्रिक्वेंसी तो प्लीज एक बार डॉक्टर के पास जरूर जाना है जी यही सारे में कारण है जो जी डॉक्टर नेहा मैं एंट्रप करना जाओंगे हमारी एक दर्शक है डिली से रीना वो जोड चुकी है रीना आप अपना सवाल पूछ जाओंगे हमारे पास काफी गैप है बट क्या आपकी फैमिली में यह बेड वेटिंग का प्रॉब्लम यानि उसके माता-पिता या आप माता-पिता के बाई-बैनों किसी को रहा है क्या है तो फिर थोड़े से उसके चांसेज है बेड वेटिंग होने के खाने पीने में प्रिशली सोने से पहले सोने से पहले दो-तीन घंटे पहले आप सिप्स ओफ वाटर देंगे दूद वगर नहीं देना है आपको तो रीना जी से हमारा संपक फिलाल टूट गया है तो जिस तरीके से डॉक्टर ने कहा कि सोने से पहले लिक्विड जो चीजे है फ्रिज है व बहुत इंपॉर्टन चीज है और शायद बहुत बार हम इस चीज को नजर अंदाज कर देते हैं स्पेशली रात के समय हमारी फैमिली में दूद देना बच्चों को एक आम चीज है क्योंकि दूद बहुत अच्छा माना जाता है दूद दीजे लेकिन सुबे के टाइम रात बार यूरिन करने जाने के लिए यूरिन होल्ट ना करने के लिए स्कूल में बोलना है कि एक बार जरूर यूरिन करने जाएंगे घर आके भी यूरिन पास जरूर करना है और बिस्तर पर जाने से पहले यूरिन जरूर करना है ये कुछ चीजे जरूर आपको ध्यान रखनी है और अगर मान लीजे एक बच्चा बिस्तर पर पिशाप कर रहा है तो आप उसको सबसे जादा इंपॉर्टेंट है पेरेंस का मोटीवेशन और बच्चे का मोटीवेशन जब तक बच्चा मोटीवेटेड नहीं होगा यह प्रॉब्लम नहीं ठीक हो सकती बच्चे का बच्चे के लिए सबसे जादा जरूरी है कि बहुत जादा बच्चे को खाने में आपको थोड़ा सा घी हरी सबजियां यह सब जादा देनी है थोड़ा सा सॉलिट इंटेक बच्चे का जादा रहना चाहिए बच्चे को एक healthy habits होनी जिसमें रोज उसको पॉटी करने के लि जिसमें आपको यह नोट करना है कि वह कितना amount of urine कर रही है कितनी बार पूरे दिन भर में कर रही है कितना liquid ले रही है यह at least हमें 48 hours का एक हिसाब किताब चाहिए होता है साथ में वो test चाहिए होते हैं अगर मान लीजे हमने जो आपको fluids और यह सब बताएं उसके बाद भी बच्चा नहीं ठीक होता है तो दूसरे options भी हैं जैसे एक alarm therapy नाम का option है अलाम में हम क्या करते हैं कि दो तरह के alarm होते हैं एक alarm होता है जो बच्चे के underpants में ही लग जाता है जैसे ही बच्चा urine शुरू करता है वो alarm एकदम से बजना शुरू कर देता है बच्चे को जाके washroom में जाके urine करके आके ही वो alarm बंद करता है और दुबारा reset कर लेता है अग चांसे हैं 50-60% लगभग 6 महीने में वच्चे इंप्रूफ कर जाते हैं अगर मान लीजे इनसे भी नहीं इंप्रूफ्मेंट होता है तो हमारे पास कुछ ड्रक्स भी होती हैं जो दी जाती हैं ड्रक्स लगभग 5-6 महीने ही कंटिन्यू की जाती हैं और 90-100% I would say cure हो जाते हैं और रिलाप्स भी नहीं करते हैं जी मरनत I hope कि आपको अपने questions के answer मिल गए होंगी डॉक्टर जिस तरीके से आपने अभी alarm therapy की बात की और drugs की बात की गई तो हम चाहेंगे कि आप इस पर लोगों को विस्तार से जानकारी दे बिल्कुल दीप शिखा तो सबसे पहले जो मैंन खाब भी कर लिया लेकिन उसके बाद भी आपको लगता है नहीं इंप्रूव कर रहा तो अब हम आते हैं अलाम की बात पर अलाम दो तरीके से यूज किया जा सकते हैं एक अलाम तो जो आप बेट पर लगा के रात को सोते हैं कि आपको ये पता है कि मेरा बच्चे को एक से के बीच में यूरेन बेट पर पास करता है तो आप वह अलाम लगाई है और उसमें थोड़ी कॉंप्लाइंस पेरेंट्स की तरफ से भी चाहिए कि रात को एक बज़े हर रोज उठके वह करा सकें दूसरे तरह के अलाम साते हैं जो हम बच्चे के या तो अंडर पैंट्स पर फिट कर देते हैं या बच्चे की शीट के नीचे फिट कर देते हैं जैसे ही बच्चा थोड़ा सा भी यूरेन पास करना शुरू करता है वह अलाम बजना शुरू हो जाएगा बच्चे को उठना ही पड़ेगा च जिसकी हम पहले बात कर रहे थे, यानि बच्चे के अंदर ADHD कम बन रहा है, या उसके अंदर developmental immaturity है, ठीक है, अलाम तो हमारा work कर रहा था condition reflex पे, यानि मैं बार-बार आपको जगा रही हूं, जब भी आपको urine आ रहा है, तो एक तरीके से आपको reflex बॉड़ी में जाग जाता है कि अब दुबारा urine जब भी आएगा तो अपने आप से आपकी आग खुल जाएगी, especially यह काम करता है जिन बच्चों में बहुत गहरी नीन में सो रहे होते हैं बच्चे, अब दूसरी हम बात कर रहे थे drugs की, तो drugs में जो हमारे पास drug available है, वो desmopressin नाम से है, उस drug से यह होत क्योंकि 99% को बनने लग जाता है, जी नेहा जी हमारे साथ एक दर्शक है, हमारी पिंकी जो की रोहतक से जुड़ गई है, पिंकी जी आप अपना सवाल पूछ सकती है, जी माम, जो बच्चों को इसी प्रॉब्लम्स होती है, उन्हें आसपास के डॉक्टर से दिखाने सिध गलत नहीं कहते हैं, लग भग 9 से 10 साल तक 5% बच्चों में ही रह जाती है, लेकिन मैं अभी फिर दुबारा वही चीज़ रिपीट करूँगी कि ट्रीटमेंट करेगा सीवियरिटी ओफ कंसर्न पे और पेरेंट्स और बच्चे के मोटिवेशन पे, कोई भी ट्रीटमेंट कि आसपास के डॉक्टर इक्विब्ड हैं इस चीज़ को ट्रीट करने के लिए तो आप उनके पास जा सकते हैं, अगर आपको लगता है कि ये प्रॉब्लम जादा परिशान कर रही है, बच्चा भी डिस्ट्रेस्ट है और आप भी डिस्ट्रेस्ट हैं इस प्रॉब्लम से, तो डेफिनिटली आपको एक स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए क्योंकि प्रॉब्लम का सिल्यूशन तब भी होगा, जी पिंके जी आशा करते हैं कि आपको अपने सवालों का जवाब मिल गया होगा, तो आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, श्रीबा पर खबरों का सलसला जारे रहेगा, तब तक बने रहेगा हमाए साथ, हमें दीजे जाज़त, नमस्कार